अक्सर ये होता है कि जब हम लोग सोने के लिए लेटते हैं तो सोचें हमें परेशानियाँ और मस मसाइल जो होते हैं ऐसे घेर लेते हैं, हम बड़े डिसअपॉइंट हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं और ऊपर वाले की रहमत से नाउमीद हो जाते हैं। और मायूसी अल्लाह ताला ने वैसे ही कहा है कि कुफ़र है। मैं कहती हूँ कि जितनी मर्ज़ी परेशानी होए, अगर आपके पास सोने के लिए गर्म बिस्तर है, अल्लाह ताला ने आपको छत दी हुई है, आप कपड़े पहन रहे हैं, किसी की उतरन नहीं पहन रहे, साफ़ सुथरे कपड़े अवेलेबल हैं आपके लिए, आपको अल्लाह ताला ने गर्म घर का पका ताज़ा खाना अता किया हुआ है, आपके हाथ पाँव सलामत हैं, विदाउट एनी रीज़न आप मेडिसिन नहीं फाँक रहे हैं, डॉक्टर्स के पास आप नहीं जा रहे हैं, तो ये सब कुछ अल्लाह ताला की बेइंतहा नेमतें हैं। So please don't go for the things which you don't have. Always be thankful for the things which you have. Gratitude बहुत बड़ी चीज़ होती है और मैं ये कहती हूँ कि अल्लाह का शुक्र जितना अदा करेंगे अल्लाह उतना नवाजता जाएगा। ये वो तमाम तर चीज़ें हैं जो बहुत से लोगों के पास नहीं होती हैं और हम लोग उन चीज़ों के पीछे भाग रहे होते हैं जो हम खुद करना चाह रहे होते हैं, उन चीज़ों को भूल जाते हैं जो हमारे पास होती हैं, जो ब्लेसिंग्स जिनसे हम हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर टाइम इंटरटेन कर रहे होते हैं। तो जनाब झटपट सी मैं रेसिपी बना रही हूँ बेसिकली फ़्राइज़। और आजकल तो सर्दी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आ ही गई है फाइनली, बट बड़ी ड्राई सी ठंड चल रही है, फॉगी इवनिंग्स और सब घर थे वीकेंड पे, तो मैंने फ़्राइज़ बनाई हैं। और इन फ़्राइज़ में स्पेशलिटी ये भी है कि जनाब आप इनको अच्छे से सब मसालाज वगैरह डाल के फ्राई कर लें और फ्राई करने के बाद जो बच जाती हैं, आप जैसे आपके घर में टॉडलर है माशाल्लाह से, I have a daughter अमल, तो मैं उसके लिए भी फिर जो सा ना बना के सबके लिए बाकी रख देती हूँ। फिर जैसे ही वो टी टाइम करती है उसको झटपट फ्राई करके तो फिर मैं उसको भी दे देती हूँ। ये मैंने अमल के लिए जनाब बना के रख दी हैं कि उसको कल और परसों दे दूँगी।